हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक oilfree ब्रेकफास्ट की रेसिपी, जिसे कि बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम समय में बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। अगर आपने नाश्ते के लिए सोचा नहीं है कि क्या बनाना है तो बिना सोचे, bina preparation के आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं और बहुत स्पॉन्जी, बहुत ही सॉफ्ट ये बनकर तैयार होती है। टेस्ट भी इसका बहुत ही मज़ेदार होता है। तो चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक मिक्सर का जार ले लिया है, उसमें डाल लेंगे एक कटोरी सूजी। सूजी आप मोटी पतली कोई सी भी ले सकते हैं। उसी के साथ सेम कटोरी से एक कटोरी पोहा ले लेंगे। पोहा भी आप मोटा पतला कोई सा भी हो आपके पास उसे ले सकते हैं। साथ ही सेम कटोरी से आधी कटोरी बेसन ले लेंगे। बेसन से इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे और सेम कटोरी से एक कटोरी में खट्टी दही डाल रही हूँ। तो दही इसमें खट्टी डालें, अगर दही आपके पास खट्टी ना हो तो थोड़ा सा नींबू डाल सकते हैं। अब जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इन सबको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। और ब्लेंड करते समय अगर थोड़े बहुत पानी की ज़रूरत हो तो उसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा मिक्सचर जो है ब्लेंड हो चुका है, बैटर तैयार है, तो इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बोल में। मिक्सचर को हमें एकदम बारीक ब्लेंड करना है, थोड़े मोड़े सूजी के दाने रह जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। और कंसिस्टेंसी जो है इसकी इडली के बैटर जैसी होनी चाहिए। अगर बैटर थोड़ा सा थिक हो गया हो तो थोड़ा सा पानी उसमें डाल सकते हैं। बैटर को मैंने बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब एक गहरी प्लेट ले ली है, उसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। बैटर को 10 मिनट के लिए मैंने रेस्ट के लिए रख दिया था। उसके बाद मैंने इसमें सोडा डाल लिया। इसके जगह पे आप इनो भी डाल सकते हैं। तो एक छोटी चम्मच मैंने इसमें सोडा डाल दिया है और उसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा मैंने पानी डाला है। अब इस बैटर को अच्छे से फेंट लेंगे। और इस समय पे मुझे थोड़ा सा बैटर मेरा ठीक लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी डाल दिया है। तो यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। इसे बहुत अच्छे से पाँच मिनट तक फेंटना है। जितने अच्छे से फेंटेंगे उतने ही अच्छे से ये fluffy होगी। इसे अच्छे से फेंट लेने के बाद ट्रांसफ़र कर देंगे ग्रीस की हुई प्लेट में। उसके बाद प्लेट को एक से दो बार टैप कर लेंगे ताकि बैटर इवनली फैल जाए। उसके ऊपर से मैं थोड़े से चिली पाउडर स्प्रिंकल कर रही हूँ, इससे काफ़ी चटपटा सा इसका टेस्ट आ जाएगा और देखने में भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब इधर मैंने अपना देसी स्टीमर तैयार कर लिया था।
है।
एक स्टैंड रख के पानी डाल लिया है कढ़ाई में, उसमें इस प्लेट को डाल देंगे और इसे कवर करके 10 से 12 मिनट तक स्टीम होने के लिए रख देंगे। आपके पास स्टीमर हो तो आप उसमें कर सकते हैं। 10 से 12 मिनट में ही ये बहुत अच्छे से ये कुक हो जाता है। तो 10 से 12 मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैटर है बहुत अच्छे से फूल गया है। इस अब इसमें नाइफ़ या टूथपिक डालकर चेक कर लेंगे। अगर वो चिकना निकलता है तो हमारा बहुत अच्छे से नाश्ता बनकर तैयार। इसे बाहर निकाल लेते हैं। प्लेट को मैंने बाहर निकाल लिया है। नाइफ़ की हेल्प से किनारों को लूज़ कर लेंगे। यहाँ पे वीडियो थोड़ी ब्लर हो गई है स्टीम के कारण, लेकिन बस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से ये निकल रहा है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, बहुत ही सॉफ्ट और fluffy बना है।
और बहुत ही स्पॉन्जी भी बना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दबाने से बहुत आसानी से ये दब रहा है। इस ब्रेकफास्ट को oilfree अगर आप खाना चाहते हैं तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं। मैंने एक पैन ले लिया है और इसे मैं थोड़ा सा सेलो फ्राई कर दूँगी। तो बहुत ही थोड़ा सा दो चम्मच बस मैंने इसमें तेल डाल लिया है। थोड़े से इसमें राई के दाने डाल लेंगे, थोड़े से करी पत्ते डाल लेंगे और इन सबको अच्छे से चटक जाने देंगे। जैसे ही ये चटक जाते हैं पैन के ऊपर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़े से रेड चिली पाउडर स्प्रिंकल कर लिए हैं। इसके जगह पे आप सांभर मसाला भी स्प्रिंकल कर सकते हैं या फिर पाव भाजी मसाला भी स्प्रिंकल कर लेते हैं। और इसके बाद आप चाहें तो कट करके इसे फ्राई कर सकते हैं। तो उस तरह में ऑयल आपको ज़्यादा डालना होगा, लेकिन मैं इसे ऐसे ही थोड़े से सेलो फ्राई कर रही हूँ और बहुत अच्छे से ये हो भी जाते हैं। तेल भी हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना पड़ता है। तो दोनों तरफ से अच्छे से इसे सेक लेंगे, बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी सा हो जाता है। दोनों ओर से एक से दो बार पलटते हुए इसे क्रिस्प कर लेंगे ताकि बहुत ही अच्छा सा ये क्रिस्पी सा इसका टेस्ट आ जाए। तो यहाँ पे हमारा जो ब्रेकफास्ट है बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं थोड़ा सा हिला रही हूँ तो बहुत अच्छे से हिल रहा है। इसका मतलब है बहुत स्पॉन्जी बना है। तो बस इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। हमारा ब्रेकफास्ट बनकर तैयार है। इसे आप सूजी का ढोकला बोल सकते हैं, सूजी की इडली बोल सकते हैं, जो भी नाम देना दे सकते हैं। अब अपने मन चाहे आकार में इसे कट कर सकते हैं। मैं इन्हें ट्रायंगल पीसेस में कट कर रही हूँ। हमारा ब्रेकफास्ट बनकर रेडी है। बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही टेस्टी सा ब्रेकफास्ट। इसे आप ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने इसे सर्व किया है Tamatar pyaj की tangy chutney के साथ। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। तो बस हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। बहुत स्पॉन्जी, जालीदार। इसे आप सुबह के नाश्ते में खाइए, बच्चों के लंच में दीजिए या शाम के खाइए। बहुत ही टेस्टी होते हैं और बहुत जल्दी ये बनकर तैयार भी हो जाते हैं। तो इस नाश्ते को एक बार मेरी तरह से ज़रूर ट्राई करिए और रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और अगर इसे आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।